जहाँ जहाँ चुनाव होता है दाढ़ी बना के चले जाते हैं, बड़े बड़ी बात बोलते हैं, ये कर देंगे वो कर देंगे, करते हैं कुछ नहीं।
ये विरोध प्रदर्शन मेरा नहीं करना है, उनके ही काम को उनको याद कराना है।
कि आप सुधर जाइए नहीं तो गद्दी छोड़ दीजिए। चुनावी पुलाव बनाने से नहीं होता।
नमस्कार, आप देख रहे हैं The HD news और मैं हूं आपके साथ गौरी रानी। देश का सबसे बड़ा मुद्दा अगर कुछ है तो वो है महंगाई, और महंगाई को लेकर लगातार केंद्र सरकार के खिलाफ विपक्ष का धरना प्रदर्शन, विरोध प्रदर्शन जारी है। हम आए दिन देख रहे हैं कि Petrol, Diesel और अन्य घरेलू चीज़ों की जिस तरीके से बढ़ोतरी हो रही है, ऐसे में विपक्ष जो है वो लगातार केंद्र सरकार को घेरने की कोशिश कर रहा है। और इस वक्त हम राजधानी Ranchi के बापू वाटिका के पास हैं और यहाँ पर तृणमूल कांग्रेस का धरना प्रदर्शन चल रहा है। चलिए बात करते हैं और जानने की कोशिश करते हैं कि ये धरना प्रदर्शन इनका कितना सफल होगा। महंगाई जो बढ़ रही है, क्या केंद्र सरकार इस पर कोई विचार करती है या नहीं? हमारे साथ इस वक्त संजय पांडे हैं, हम इनसे जानने की कोशिश करेंगे, प्रवक्ता हैं तृणमूल कांग्रेस के। बताएं।
ये जो मुद्दे हैं, ये मुद्दे जन सरोकार का मुद्दा है, ये भारत का मुद्दा नहीं है, ये भारत के जनता का मुद्दा है, प्रत्येक नागरिक का मुद्दा है। और ये हम आपको इस पे विचार करना ही होगा। और हम जो है प्रमुख विपक्षी दल है भारत के, यदि जनता के सरोकार का आवाज़ हम केंद्र सरकार तक नहीं पहुंचाएंगे और जो समर्थ सरकार है उसके तक आवाज़ नहीं पहुंचाएंगे कि भाई आपकी अर्थव्यवस्था गिरती जा रही है, आपकी अर्थव्यवस्था गिरने से महंगाई बढ़ रही है, बेरोजगारी बढ़ रही है, जनता परेशान है, किसान परेशान है, मजदूर परेशान है, महिलाएं परेशान है, बच्चे परेशान हैं, उनकी भी पढ़ाई नहीं हो पा रही है। इस दौर में महंगाई एक बहुत ही बड़ा मुद्दा बन गया है और महंगाई को कम करने के लिए हम उनसे लगातार अपना जो प्रयास कर रहे हैं, अपनी बात उनके सामने रख रहे हैं। ये विरोध प्रदर्शन मेरा नहीं करना है, उनके ही काम को उनको याद कराना है, उनके वादे को याद कराना है। जो वादों को आप कह करके आए, जनता को आपने जिसने वादे पर सरकार बदल करके आपको सरकार दिया, आप उनको निदान किए, महंगाई से उनको निजात दिलाइए, बेरोजगारी से निजात दिलाइए। इसमें महंगाई ये मुद्दा है कि इससे सब सारी भारत की पूरी जनता प्रभावित है।
बिल्कुल। तो Ranchi महानगर एक दिवसीय धरना प्रदर्शन तृणमूल कांग्रेस का किया जाए बढ़ते महंगाई के खिलाफ। आप देखेंगे कि यहाँ पर तृणमूल कांग्रेस के जो कार्यकर्ता हैं, प्रवक्ता हैं और तमाम जो नेता हैं वो यहाँ पर हाथ में बैनर पोस्टर लिए, बढ़ गई है महंगाई की मार, चुप क्यों है मोदी सरकार, इस तरीके का स्लोगन जो है वो लिखा हुआ है। हमारे साथ दूसरे प्रवक्ता राजेश जी भी हैं, हम इनसे जानने की कोशिश करेंगे कि ये जो लगातार धरना प्रदर्शन चल रहा है, अन्य विपक्षी पार्टी का भी धरना प्रदर्शन चल रहा है महंगाई को लेकर, लेकिन क्या लगता है केंद्र सरकार इस पर कोई विचार करेगी? क्योंकि अब तक तो ऐसा नहीं देखा गया।
केंद्र सरकार तो कोई बात मानने के लिए तैयार ही नहीं है। सभी विपक्षी दल बोल रहे हैं मुद्दे पर बात करने के लिए, बात सुनने के लिए तैयार नहीं। उनको पता है कि हम काम नहीं किए हैं, हवाबाजी किए हैं। 2014 से अभी तक कोई काम नहीं किए हैं। एक काम कर बता दे दें कि हम काम किए हैं, कोई काम नहीं है। 5 साल तो निकल गया कि नहीं मोदी चल 5 साल हुआ है, अभी काम करेंगे, सुधारेंगे सुधारेंगे। ये 5 साल निकल गया जब झूठ बोल के आए सत्ता में। जो बोले थे कि हम 30 रुपये Petrol कर देंगे, काला धन ले आएंगे, बुलेट ट्रेन चलाएंगे, 100 स्मार्ट सिटी देंगे, केंद्र सरकार की विफलता दर्शाती है।
क्या लग रहा है इतनी महंगाई क्यों बढ़ रही है?
अब तो केंद्र सरकार बताएगी, हम लोग तो बोल रहे हैं कि Diesel Petrol का कम कीजिए, दाम कम कीजिए।
क्यों राज्य सरकार से मांग क्यों नहीं करते हैं आप?
राज्य सरकार इसमें क्या करेगी बताइए?
वैट कुछ कम कर सकती है।
बैठकर जितना कम था कम किए। अभी ये भी कोरोना काल में हम लोगों को पैसा नहीं दिया जा रहा है सरकार को, जो उनका बचा हुआ पैसा है जीएसटी का, वो पैसा नहीं दिया जा रहा है। तो राज्य सरकार कहाँ चलाएगी? ये तो केंद्र सरकार के नेतृत्व में काम हो रहा है। तो केंद्र सरकार को सोचना चाहिए कि इसमें हम कुछ कम करें। सिर्फ बात बोलने से नहीं होता ना, अभी पुलाव बनाने से नहीं होता। जहाँ जहाँ चुनाव होता दाढ़ी बना के चले जाते हैं, बड़े बड़े बात बोलते हैं, ये कर देंगे वो कर देंगे, करते हैं कुछ नहीं। आम पब्लिक के दाल रोटी नहीं जुट रहा है। तो जब तक Diesel Petrol पे दाम नहीं कमेगा, महंगाई नहीं कमेगा, क्योंकि Diesel Petrol से ही सभी संसाधन पे महंगाई बढ़ता है, ट्रांसपोर्टिंग बढ़ेगा स्वाभाविक है। आज सोचिए ना, आप कल्पना के लिए 180-200 रुपये सरसों तेल, 200 रुपये कमाते हैं, 300 रुपये डेली, वो 200 रुपये सरसों तेल खरीद रहे हैं।
अच्छा, तो आगे आप लोग का ये आंदोलन है, ये क्या रूप लेगा?
यदि इस मुद्दे हम लोग शांति तरीके से भी कार्य कर रहे हैं, यदि इस मुद्दे पे आज नहीं माने, हम इसको जन आंदोलन भी परिवर्तित करेंगे, दिल्ली तक जाएंगे यदि जाएंगे।
सड़क से सदन तक आंदोलन।
और ये प्रयास जारी हो गया। अब हम लोग आंदोलन के मुद्दे में आ गए हैं और केंद्र सरकार को ये बता देंगे कि आप सुधर जाइए, नहीं तो गद्दी छोड़ दीजिए।
तो लगातार धरना प्रदर्शन कर रहे हैं, हाथ में तख्ती लिए बैठे हैं, मोदी जी कुछ याद करो, अच्छे दिन की बात करो। क्या है वो अच्छे दिन, कैसे होने चाहिए अच्छे दिन, बताइए।
देखिए, सबसे पहले बात तो 2014 में जब सरकार को उनको आना था तो उन्होंने बोला था कि मुझे एक बार गद्दी दो, मैं तुझे अच्छा दिन दूंगा। मगर मैं उन्हीं का शब्द से हम बोलना चाहता हूं कि क्या यही अच्छा दिन है जो कि हमारे जनता देश के त्रस्त हो गए हैं महंगाई के लेके। महंगाई से आज राजतंत्र खत्म हो जा रहा है, ऐसा क्यों? तो सबसे पहले बात ऐसा है कि हमारा जो इस मुद्दा है, आज एक दिवसीय हमारे ऑल इंडिया तृणमूल कांग्रेस की ओर से एक दिवसीय धरना दिया जा रहा है बाबू पटिका में। ये मेरा मेन मुद्दा है कि हमारा ये, आपने देखा होगा जब यहाँ रसोई गैस बांटा गया, ठिकारा पीटते थे सरकार, केंद्र सरकार, मगर आज वही घर में जाके देखिए क्या रसोई गैस के लिए वो है वहाँ, उस रसोई गैस में उस क्या वो खाना बना रही है। तो मोदी जी बोलते थे दीदी को आज हम धुआं में नहीं रहने देंगे, तो क्या ये नारा उनका एकदम सही है? नहीं, क्योंकि आज महंगाई इतनी बढ़ गई कि वो रसोई गैस नहीं ले पा रही है वो गरीब। हम लोग का महंगाई का मुख्य कारण है Petrol और Diesel.
तो साफ तौर पे कहना है कि महंगाई का जो मुख्य कारण है वो है Petrol और Diesel, क्योंकि जब Petrol और Diesel की कीमत बढ़ती है, ट्रांसपोर्टिंग बढ़ता है और इसके साथ अन्य चीज़ें भी बढ़ती हैं। तो इस वक्त हम बापू वाटिका के समक्ष थे, राजधानी Ranchi के, और यहाँ पर तृणमूल कांग्रेस के द्वारा धरना प्रदर्शन किया जा रहा था। फिलहाल इस खबर में इतना ही। तमाम और खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें The HD news.